हेलो स्टूडेंट, आज हम देखेंगे क्लास टेन मैथ का अगला लेक्चर, जिसमें हम देखेंगे प्रश्नावली three point six. Three point six का ये क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी बता रखा है आपको। तो इसमें आज मैं दो क्वेश्चन पे बात करूंगा, जिसमें क्वेश्चन नंबर सिक्स है, फर्स्ट का सिक्स, ठीक है ना। तो फर्स्ट का सिक्स यहाँ पे आप देख सकते हो, ये इक्वेशन, दो इक्वेशन यहाँ पे दे रखा है, इसको हमें सॉल्व करना है। तो बहुत ईजी है। पहले हमको जो टर्म हमने बताया था पहले क्वेश्चन में, वैसा कुछ इक्वेशन हमको बना रखना है इसमें, ठीक है। तो अब जैसे क्या करना होगा, यहाँ पे एक्स वाई है तो हमें हर जगह एक्स वाई से भाग दे देना है, क्योंकि अचर राशि एक चाहिए हमें ना। तो एक्स वाई से जब हम भाग दे देंगे इसमें, एक्स वाई से जब हम इसमें भाग दे देंगे तो अचर राशि में छः बच जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हम एक्स वाई से भाग दे देते हैं, तो six x upon x y, three y बटा में एक्स वाई, क्योंकि हर जगह एक्स वाई से भाग देना है, और सिक्स एक्स वाई बटा में एक्स वाई। तो यहाँ एक्स से एक्स कैंसिल, यहाँ वाई से वाई कैंसिल, यहाँ एक्स वाई से एक्स वाई कैंसिल, तो बचा क्या, six by y plus three by x equal to six. इसी तरीके से दूसरे में भी भाग देंगे, तो मैं डायरेक्ट इस बार लिखूंगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा, two by y, four by x, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, फाइव। अब ये मान लीजिए कि आप चाहें तो वन बाई एक्स के जगह पर ए, वन बाई वाई के जगह पर बी मान के भी आप सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मान ही लेता हूँ, देखिए यहाँ पे थोड़ा शॉर्ट में लिखते हैं हम लोग, माना one by x equal to a और one by y equal to b, ठीक है। तो इस हिसाब से मान लेते हैं। तो यहाँ पे यदि हम रखते हैं इसको, तो वन बाई वाई के जगह पर बी रखना है हमें, तो six b plus three a equal to हो गया सिक्स। इसको लिखेंगे तो two b plus four a equal to हो गया फाइव। अब दो इक्वेशन आपके सामने हैं, एक इक्वेशन मान ला फर्स्ट, ये हो गया सेकंड। अब इसको जिस मेथड से आपको सॉल्व करना है करिए, बज रूलन चाहे लगा लो, चाहे कोई भी लगा लो। तो यहाँ पे मैं विलोपन मेथड ही लगाऊंगा, क्योंकि हमको बहुत आसान लगता है वो समीकरण। एक में चार से गुणा, और चूंकि दोनों हम इसको हम ए को बराबर करना चाहते हैं, दोनों का प्लस साइन है तो क्या करेंगे, दोनों एक जैसा साइन रहता है तो क्या करते हैं, घटाते हैं, अलग अलग साइन रहता है तो जोड़ते हैं। तो एक जैसा साइन है तो यहाँ पर घटा देंगे, तो माइनस दूसरे वाले में तीन से गुणा करके इसको करेंगे, तो इसमें चार से कर दीजिए, चार छक्का चौबीस, चार छक्का चौबीस बी, चार तीन बारह ए, अच्छा छः के चौबीस यहाँ भी, तीन से इसमें करना है, तीन दूनी के छः बी, तीन चौके बारह ए, और तीन पचे पंद्रह। घटाना है तो नीचे वाला का चिन्ह बदल गया। अब बारह ए से बारह ए कैंसिल, और चौबीस में से छः गई, कितना हुआ अठारह, अठारह बी।
इसमें से घटा दो पंद्रह, ये हो गया नौ, तो बी इक्वल टू हो गया नाइन बाई एटीन माने one by two, nine by eighteen equal to one by two. तो बी के जगह पर आपको मालूम है कितना है, वन बाई वाई, तो मतलब one by y equal to कितना हो गया वन बाई टू, तो therefore y equal to two, y का वैल्यू आ गया जी। अब चाहो तो डायरेक्टली इसमें रख दो इक्वेशन फर्स्ट में, चाहे जो भी, इस तरीके से आप x का भी वैल्यू आप निकाल सकते हो। तो हम निकाल ही लेते हैं, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। वाई का वैल्यू हम डायरेक्ट इसमें रखेंगे, तो यहाँ पे एक में रखने पर तो सिक्स बाई वाई है, तो वाई हो गया टू, थ्री बाई एक्स है इक्वल टू सिक्स, ठीक है। तो ये हो गया थ्री, तो थ्री बाई एक्स, ये हो गया थ्री प्लस थ्री ना, ये क्या हो गया देखो six by two, three by x and six उसमें रखा था हमने। अब यहाँ पे ये हो कितना हो गया थ्री हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि three by x equal to six, ये थ्री इधर गया तो माइनस थ्री हो गया, तो सिक्स में से थ्री को घटा देंगे तो थ्री हो जाएगा, थ्री बाई वन, इसको पलट दीजिए तो एक्स हो गया, x by three equal to one by three, three से थ्री कैंसिल, तो एक्स इक्वल टू कितना आ गया वन। तो एक आंसर ये, एक आंसर ये, एक्स और वाई का आप आसानी से निकाल सकते हैं। इसके बाद से नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये है रहा, तो यहाँ पे भी सेम है, इसमें ये क्वेश्चन दिया है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये क्वेश्चन दिया है तो यहाँ भी टू है, यहाँ भी टू है, यहाँ पे एट है, तो दो से हर जगह हम यदि गुणा कर दें तो कट जाएगा ना, ये दो से कट जाएगा। तो मतलब हम इसको लिख सकते हैं वन अपान में थ्री एक्स प्लस वाई, इसको लिख सकते हैं थ्री एक्स माइनस वाई, इसको लिख सकते हैं वन बाई फोर, क्योंकि दो से हर जगह गुणा किया है तो यहाँ दो आ जाएगा तो दो से दो कट गया, यहाँ दो आ जाएगा दो से दो कट जाएगा, यहाँ दो आ जाएगा तो दो चौके आठ, ठीक है। एक ये हो गया इक्वेशन और एक ही ऊपर वाला equation one by three x plus y, one by three x minus y equal to three by four. हम चाहें तो डायरेक्टली यहीं पे घटा सकते हैं इसको, इक्वेशन नंबर टू इसको घटा सकते हैं, जोड़ सकते हैं। तो देखो जोड़ेंगे तो ये इससे कट गया ना, बचा क्या ये, तो ये क्या हो जाएगा टू अपान में three x plus y equal to minus one by four plus three by four, ये कितना हो जाएगा टू बाई फोर, अर्थात वन बाई टू। तो थ्री एक्स जब गुणा कर देंगे तो क्या मिलेगा हमें three x plus y equal to two two जा फोर, यहाँ थ्री गुणा three x plus y equal to two two जा फोर, इक्वेशन नंबर ये हो जाएगा थ्री। अब एक बार हमने जोड़ा है, अब एक बार हम घटा देते हैं, एक बार इसको, ये जो इक्वेशन हमने क्या किया है, यहाँ पे हमने क्या किया है इक्वेशन वन प्लस टू, अब हम करेंगे इक्वेशन वन माइनस टू, ठीक है ना।
अब देखो घटाएंगे तो क्या होगा, चिन्ह बदल जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे कि one upon three x plus y minus one upon three x minus y equal to minus one by four. फिर इसको लिखेंगे one upon three x plus y plus one upon three x minus y equal to three by four. घटाना है तो नीचे वाले का चिन्ह हो गया चेंज, तो इस बार ये कटा, ये दोनों माइनस माइनस है तो जुड़ जाएगा, तो जुड़ेगा तो हम क्या लिख सकते हैं इसको, minus two upon three x minus y, इधर minus one by four minus three by four, overall minus four by four माने माइनस वन, माइनस वन से माइनस वन का कैंसिल हो गया ना, थ्री एक गुणा कर दीजिए तो three x minus y equal to क्या मिला हमें, टू। ये हो गया इक्वेशन नंबर चार। अब तीन और चार को हल करना है बस। पहले तो हम इसको हल करके एक रैखिक समीकरण बनाए हैं, फिर जब अब तीन और चार हमारे सामने ऑलरेडी मिल गए, इसको हम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो हम लिख देंगे इक्वेशन। अब देखो इसमें y का माइनस है, इसमें y plus है, गुणांक भी सेम है, तो आसानी से विलोपन विधि लगा के इसको जोड़ देंगे। तो equation three plus four, equation three plus four करेंगे तो y से y डायरेक्टली मैं लिखूंगा, y से y कैंसिल, थ्री एक्स और थ्री एक्स मिला के कितना हो गया nine x, sorry six x, ठीक है। तो इधर वाला भी जुड़ेगा, चार और दो दो और चार मिला के कितना हो गया छः, तो x इक्वल टू कितना मिला वन। अब x का वैल्यू रख दो, x का वैल्यू इसी में रख दो चार में, इक्वेशन चार में वैल्यू रख दो, तो three into one minus y equal to two, तो minus y equal to two minus three, मतलब ये हो गया माइनस वन, तो y इक्वल टू कितना आया वन, तो मतलब x equal to one, y equal to one, ठीक है। अब इसको आप दूसरे तरीके से भी आप सॉल्व कर सकते थे। शुरू में ही आप मान लेते कि one by three x plus y equal to a, one by three x minus y equal to b, तो यहाँ हो जाता है a plus b equal to three by four, यहाँ हो जाता a by two minus b by two equal to minus, तो ए बी के रूप में हो जाता, उसको सॉल्व करके ए बी का मान निकालते आप, और फिर वही प्रोसेस फिर से दोहराते। तो कहने का मतलब है घुमा फिरा के वैसे ही आएगा। तो आप क्वेश्चन को दो तीन बार वीडियो को देखिए, नहीं समझ में आता है सब कुछ समझ में आ जाएगा। धन्यवाद।